नमस्ते साथियों, jharkhand सरकार द्वारा संचालित मुख्यमंत्री maiya सम्मान योजना के लाभार्थियों के लिए एक बार फिर से बहुत बड़ी घोषणा jharkhand सरकार के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा किया गया है, जिसके तहत योजना के अंतर्गत आवेदन किए जाने के दौरान वेबसाइट के सर्वर में प्रॉब्लम हो जाने के कारण काफ़ी सारे लाभुक जो है आवेदन करने के लिए जो है परेशान हो रहे थे और जिसको लेकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा काफ़ी बार जो भी टीम इस वेबसाइट को जो है बिल्ड किए थे उनको दिशा निर्देश भी दिए गए थे कि उसे जल्द भी जल्द ही जो है उसमें सुधार लाए ताकि लाभार्थियों को कोई भी दिक्कत जो है आवेदन को जमा करने में ना हो। लेकिन साथियों, काफ़ी ज़्यादा संख्या में लाभार्थियों के पहुंचने के कारण और उसी के साथ वेबसाइट का जो सर्वर है वो लिमिटेड होने के कारण वेबसाइट का सर्वर बार बार डाउन हो रहा था, जिसके वजह से अब मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा इस योजना के तहत आवेदन की जो प्रक्रिया है उसमें कुछ बदलाव किए गए हैं। और उसी के साथ जो लाभार्थी का नाम राशन कार्ड में नहीं था, ऐसे लाभार्थी भी परेशान हो रहे थे कि उनका जो आवेदन है वो कैसे होगा, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे लाभुक भी राज्य के अंदर मौजूद है जो योग्य है और राशन कार्ड में अपना नाम चढ़ाने के लिए आवेदन भी किए हुए हैं, लेकिन उनका आवेदन काफ़ी दिनों से पेंडिंग है। तो ऐसी स्थिति में सुधार के लिए और सभी योग्य लाभुकों को इस योजना का लाभ मिले, उसी के लिए दोस्तों मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा बहुत बड़ी घोषणा की गई है। क्या घोषणा की गई है और जानकारी दी गई है, इस वीडियो के अंदर डिटेल में आप लोगों को जानकारी प्रोवाइड करूंगा और उसी के साथ आवेदन से संबंधित भी पूरी प्रक्रिया आप सभी को बताऊंगा, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए साथियों, वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इस प्रकार के कोई भी वीडियो हम कभी भी अपलोड करें तो सबसे पहले जानकारी आपको मिल सके। तो साथियों देख सकते हैं, यह हेमंत सोरेन की ऑफिशियल जो फेसबुक हैंडल है वो मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा कुछ इस प्रकार से, जिसमें उन्होंने जो है कुछ ही समय पहले पोस्ट किया है कि मुख्यमंत्री maiya सम्मान योजना का आवेदन और आसान और सरल कर दी गई है। आज से ऑफलाइन आवेदन लिए जाएंगे, यानी कि ऑफलाइन आवेदन भी आज से लिए जाएंगे। ऑफलाइन आवेदन के अंदर सिर्फ चार दस्तावेज जो है जरूरी होंगे। ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों के अंदर अब जो है सिर्फ चार ही दस्तावेज मांगे जा रहे हैं, जिसमें पहला पासपोर्ट साइज फोटो जो जिसको आपको आवेदन के अंदर लगाना है, आधार कार्ड की आपको छायाप्रति देना होगा, बैंक पासबुक की छायाप्रति, राशन कार्ड की छायाप्रति। ये चार चीज़ें मेन की गई है, ration card, bank passbook, Aadhaar card और एक पासपोर्ट साइज फोटो। यहाँ पर इससे पहले वोटर कार्ड लिए जा रहे थे, उससे संबंध भी यहाँ पर जानकारी दी गई है कि वोटर आईडी की जरूरत अब नहीं पड़ेगी इस योजना के आवेदन के लिए। उसी के साथ यहाँ पर और भी डिटेल्स लिखे गए हैं कि jharkhand की हर बहनों को सम्मान राशि दिलाने में सहयोग करें, ये यहाँ पर कुछ जानकारी लिखी गई है। अब मैं आप लोगों को बता दे, बताना चाहूँगा कि जो लोग ऑफलाइन आवेदन करेंगे उनका आवेदन किस तरीके से डिजिटाइज होगा। तो आप आवेदन जितने भी लाभार्थी हैं वो इन डॉक्यूमेंट के साथ जब जहाँ पर भी कैंप लगे हुए हैं या फिर प्रखंड कार्यालय में जाके अगर आवेदन करते हैं तो उनके आवेदन को प्रखंड स्तर पर जो लॉगिन होते हैं वीडियो ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर या फिर सीओ सर्कल ऑफिसर सर का, उनके द्वारा उनके द्वारा उनके आवेदन को जो है पोर्टल के अंदर एंट्री किया जाएगा। जिस प्रकार से पहले सामाजिक सुरक्षा पेंशन की जो डिटेल्स अपडेट की जाती थी उस प्रकार से, और उसके बाद लाभार्थी को जो है इस योजना का लाभ दिया जाएगा। तो साथियों, ऑनलाइन माध्यम से भी आवेदन होंगे। जो लाभार्थी वहाँ पर जो है लाइन में लगे हुए काफ़ी दिनों से परेशान हैं वो ऑफलाइन से भी आवेदन कर सकते हैं। अब दोनों प्रक्रिया जो है यहाँ पर कर दी गई है। अगर आप आवेदन करते हैं आपको वहीं पर पावती दी जाएगी और आपका आवेदन जो है स्वीकृत भी हो जाएगा। अब जो भी लाभार्थी राशन कार्ड में परेशानी को लेकर इंतजार कर रहे थे कि सरकार की तरफ से कोई घोषणा की जाए, तो आप सभी के लिए भी बहुत बड़ी अब खुशखबरी यहाँ पर निकल कर आ चुकी है। जो राशन कार्ड से संबंधित समस्या थी उसको लेकर भी अब समाधान निकाल दिए गए हैं। यहाँ पर आपको मैं दिखाना चाहूँगा, ये जो मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा पोस्ट की गई है उसके अंदर लिखे गए हैं कि यहाँ पर देख सकते हैं, उपयुक्त दस्तावेजों के आधार पर आवेदिका को योजना का लाभ प्रदान किया जा सकता है। जिस महिला का, यानी कि जो भी महिला आवेदिका राशन कार्ड में नाम नहीं है, जो आवेदन करना चाहते हैं और उसका जो है राशन कार्ड में नाम नहीं है, तो उनके लिए उनके पिता या फिर पति का राशन कार्ड मान्य होगा। तो दोस्तों, यहाँ पर यह बता दिया गया है कि कोई अगर आवेदिका अपना जो राशन कार्ड में नाम नहीं होने के बाद भी इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं, जिसमें काफ़ी सारे ऐसे लाभुक थे, परेशान भी हो रहे थे, तो ऐसे लाभुकों को अब उनका जो पति या फिर पिता का जो राशन कार्ड है उसमें अगर उनका नाम रहता है तो उसी राशन कार्ड की छायाप्रति जो है वहाँ पर देना होगा।
और साथ ही
उसी में उनका जो डिटेल्स है वो मान्य कर लिए जाएंगे और उनके आवेदन को जो है स्वीकार कर लिया जाएगा। तो इस पर इससे क्या होगा कि जो लाभार्थी परेशान हो रहे थे राशन कार्ड के चक्कर में और आवेदन नहीं होने के चक्कर में, तो उनके ऐसे सभी लाभार्थियों को अब मदद मिल सकेगी और वो जो है इस योजना के लिए आसानी से आवेदन कर सकेंगे। तो साथियों, आवेदन अब सुचारू रूप से चालू है और ऑनलाइन माध्यम से भी अभी आवेदन काफ़ी आसानी से हो रहे हैं, ऑफलाइन भी हो जाएंगे। तो अभी लाभार्थियों को कोई परेशानी नहीं होगी। जिनका राशन कार्ड में नाम नहीं है वो अपना पति या फिर पति का पति या फिर पिता का राशन कार्ड देकर भी आवेदन कर सकते हैं। तो साथियों, अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। इस प्रकार के और भी लेटेस्ट अपडेट इस योजना से संबंधित प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।